हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं Sadhana Pandey margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं बात करने वाली हूँ आज Kharmas के बारे में। Kharmas कब से लग रहा है 2024 में और कब समाप्त हो रहा है, साथ साथ ये जानेंगे दोस्तों कि Kharmas के बीच में ही लग रहा है Holashtak, तो ये बेहद ही अशुभ दिन होता है। Holashtak का मतलब कि होली के Holashtak, होली के आठ दिन, जो आठ दिन होते हैं होली के पहले के, वो बेहद अशुभ होते हैं। इसमें सभी जो ग्रह होते हैं वे उग्र हो जाते हैं। ऐसी स्थिति में यदि हम कोई विशेष कार्य कर देते हैं, और आगे मैं बताऊंगी कौन-कौन से कार्य, तो हमें उनका निश्चित रूप से अशुभ प्रभाव मिलता है। तो Holashtak के बारे में जानेंगे, साथ-साथ जानेंगे दोस्तों कि Kharmas जो है कब से कब तक लग रहा है, और बहुत ज़्यादा दुविधा होती है कि इस Kharmas के बीच हमें कौन से कार्य करना चाहिए और कौन से ऐसे कार्य हैं जिन्हें बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो एक एक करके सभी महत्वपूर्ण बातों को जान लेते हैं। दोस्तों, जो है सबसे पहले 14 तारीख से ही Kharmas प्रारंभ हो जा रहा है। से Kharmas प्रारंभ होकर के और 13 अप्रैल तक Kharmas चलेगा, ठीक है। तो 14 मार्च से प्रारंभ होकर 13 अप्रैल तक Kharmas समाप्त होगा। इसी बीच जो है होली के 8 दिन पहले, जैसा कि मैंने कहा Holashtak, तो होली के 8 दिन पहले जो है दोस्तों वो Holashtak लगेगा। ये Holashtak जो है वो 17 मार्च को प्रारंभ हो रहा है, यानी 14 को Kharmas लग रहा है और 17 को लग जा रहा है Holashtak. तो अब ये जो स्थितियां थी वो डबल जो है हमारे लिए खतरनाक हो गई। तो ऐसे में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये हमें जानना और समझना परखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों Holashtak जो है वो कब से लग रहा है, तो 17 मार्च से शुरू हो रहा है और कब तक रहेगा, तो ये रहेगा दोस्तों 25 तक, यानी कि 25 मार्च तक। तो इस बीच हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, तो सबसे पहले जो है वो जान लेते हैं Kharmas के बारे में। तो दोस्तों जब Kharmas लग रहा है, जैसा मैंने बताया कि 14 मार्च से Kharmas प्रारंभ हो रहा है, तो Kharmas में कोई भी नए कार्य की शुरुआत नहीं करते हैं, किसी भी नए कार्य की शुरुआत हम नहीं करते हैं, ये सभी जानते हैं। कुछ छोटी-छोटी और महत्वपूर्ण बातें हैं जिनके बारे में भी बहुत सारे प्रश्न जो है पिछले साल आए थे, तो वो भी मुझे कुछ याद है, तो वो चीज़ें मैं भी मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले देखिए, ये Kharmas न साल में 2 बार आता है। ऐसा नहीं कि आप लोग भी, जो लोग नहीं वैसे जानते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन करते हैं कि अभी तो आया, आया था, तो आप लोग जान लीजिए ये साल में 2 बार आता है, साल में 2 बार आता है और दोनों ही बार ये स्थितियाँ होती हैं कि ये जो अशुभ स्थितियाँ होती हैं वो हमें प्रभावित करती हैं, इसलिए कहा जाता है कि अब हम जो है कोई शुभ कार्य नहीं करेंगे। देखिए Kharmas कैसे लगता है, Kharmas ऐसे लगेगा कि जब सूर्य जो है वो निकल करके धनु या मीन में, एक बार जो है वो धनु में जाते हैं और अभी जो जाएंगे वो मीन में जाएंगे, जो 14 मार्च से जाने वाले हैं वो मीन में जाएंगे। तो देखिए सूर्य चले जाएंगे देवगुरु बृहस्पति की, धनु और मीन किसकी राशि है आप शायद जानते भी होंगे, ये है गुरुदेव बृहस्पति की राशि। तो जब गुरुदेव बृहस्पति की राशि में ये चले जाएंगे तो अब जो है कहा जाता है ज्योतिष शास्त्र में इसको कि सूर्य का बल थोड़ा गुरु का बल थोड़ा कम हो जाता है और गुरु का बल कम होने से क्या हो जा हो जाएगा तो आपके जीवन में जितनी भी शुभ कार्य होते हैं वो गुरु के कारण होते हैं, तो वो जो शुभता मिलना होता है वो कम हो जाता है। और कहा जाता है ऐसे भी ज्योतिष शास्त्र में ग्रहों की गिनती में और उनके बारे में ये भी कहा जाता है कि इस समय जो है सूर्यदेव गुरुदेव बृहस्पति यानी कि देवताओं के गुरु भी बृहस्पति हैं, तो उनकी सेवा में लीन होते हैं, इसलिए सूर्य का प्रभाव भी बहुत कम हो जाता है। इसलिए Kharmas में आपको ये भी कहा जाता है कि जहाँ पे शुभ कार्य मत करिए, यानी कि गुरु की उपस्थिति में, गुरुदेव बृहस्पति की उपस्थिति में ही आप कोई शुभ कार्य कर सकते हैं। वहीं पे आपको एक सलाह और भी दी जाती है कि आप सूर्य को मजबूत करिए, क्योंकि सूर्य जो है इस समय गुरु की राशि में होते हैं, उनकी सेवा में लीन होते हैं और मानव जनों पे उनका प्रभाव कम होता है। ऐसे में जिन व्यक्तियों की कुंडली में सूर्य की स्थिति कमजोर है, किसी भी कारण से पीड़ित है, उनको तकलीफ और मिलने लगती है। तो सूर्य के शुभ प्रभाव को, फलों को बढ़ाने के लिए हम सूर्य के उपाय करते हैं। तो दोस्तों अब हम लोग जान गए कि क्या होता है Kharmas. अब ये मत पूछिएगा कि दीदी दो बार क्यों लगता है, अभी तो लगा था। तो मैंने बता दिया ना कि जब वो दो राशियां हैं गुरु की, एक धनु एक मीन, साल में दो बार जब वो अपनी राशि में जाते हैं तब ऐसा होता है। और सूर्य दोस्तों एक मोटे मोटी मैं बता दे रही हूँ आपको कि लगभग एक राशि में एक महीने का समय लगता है, यानी कि पूरे साल में वो सभी बारह राशियों का भ्रमण कर लेते हैं। तो इस कारण दोस्तों Kharmas हमें साल में दो बार सुनने को मिलता है, आ, मतलब उसके नियम मानने पड़ते हैं। ये चीज़ हम जान गए। अब सब अच्छी तरह से जान गए कि क्या और कैसे होता है। तो ये प्रश्न तो मुझे लग रहा है कि आप लोग का जो डाउट्स थे वो क्लियर हो गए होंगे, कब है और क्यों लगता है, ये सारी बातें हम लोग जान चुके हैं। अब जानेंगे दोस्तों क्या करना है क्या नहीं करना है। लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक करें। आप लोग के लाइक जो है मोटिवेट करते हैं दोस्तों, विशेषकर उस समय भी जब वीडियोस बनाने की बिल्कुल भी हालत और इच्छा नहीं होती है। तो प्लीज़ पसंद आए तो लाइक करिए और हाँ, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरह की महत्वपूर्ण बातें ना आप लोग को समय से पहले मिल जाए, इसके लिए ज़रूरी है चैनल को साथ जुड़े रहिए। सबसे पहले बताती हूँ Holashtak के बारे में। देखिए Holashtak जो होता है वो होली के आठ दिन पहले कहा जाता है कि हिरण्यकश्यपु अपने पुत्र प्रहलाद को, ये बातें सभी जानते हैं इसलिए मैं बहुत डीप में नहीं पहुंचूंगी क्योंकि वीडियो लेट हो जाएगी। हिरण्यकश्यपु जो है अपने बेटे प्रहलाद को बहुत यातनाएं दे रहे थे। क्यों दे रहे थे? क्योंकि तुम मत करो, मत करो पूजा भगवान विष्णु की, तुम मुझे भगवान मांगो, मुझे देवता मानो। क्योंकि हिरण्यकश्यपु के सॉरी प्रहलाद के जो पिता हिरण्यकश्यपु थे, उनका एक उनकी प्रजा उनको भगवान मानती थी, परंतु उनके खुद के पुत्र जो है भगवान विष्णु को भगवान मानते थे और ऐसा करना हिरण्यकश्यपु के बिल्कुल भी विपरीत था, उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं था। अब इस कारण वो अच्छे से पुत्र को समझाए, वो नहीं माने और तब जाकर उन्हें यातनाएं देने लगे, तमाम तरह के कष्ट देने लगे। और ये आठ दिन पहले उनका ये कष्ट और अधिक बढ़ गया। वही होलिका दहन के दिन अपनी बहन को लेकर के और प्रहलाद को जो है कि आग में बैठा दिए। उसी उपलक्ष्य में हम होलिका दहन मनाते हैं। तो ये तो हम समझ गए कि क्यों ये आ, क्या होता है आठ दिन पहले।
अब इस आठ दिनों में कहा जाता है कि भगवान विष्णु के अनन्य भक्त को बहुत ज़्यादा यातनाएं और कष्ट मिली थी। इस कारण जो है हम इस समय कोई भी पूजा पाठ सॉरी कोई भी नए काम नहीं शुरू कर सकते हैं। ग्रह भी हमारे काफ़ी उग्र हो जाते हैं। ज्योतिष शास्त्र में ऐसी मान्यता है कि इस समय ग्रहों का बहुत ही बुरा दुष्पर परिणाम हमें मिलता है, इसलिए हम विवाह भी नहीं कर सकते, मुंडन भी नहीं कर सकते, जनेऊ भी नहीं करा सकते और यहाँ तक कि कोई नई अचल प्रॉपर्टी हमें लेना हो, खरीदना हो, जैसे ज़मीन वगैरह की रजिस्ट्री कराना है, तो उन सब कामों को टाल दिया जाता है। नया गाड़ी लेना है तो इन सब कामों के लिए ये दिन या कपड़े वगैरह खरीद सकते हैं। ये सब हमारे दैनिक उपयोग की चीज़ें हैं। ऐसा नहीं है कि हम कपड़े केवल एक बार साल में खरीदते हैं, दो बार या फिर कभी जीवन में एक बार। तो ये नई चीज़ें नहीं है। तो आप बच्चों के लिए कपड़े खरीदिए, जो भी होली के सामान है सब कुछ खरीद सकते हैं। आप जो पर्दे, बेडशीट वगैरह, ये सारी चीज़ें आप जो भी होली की तैयारियां करना चाहते हैं कर लीजिए। मैंने स्पष्ट शब्दों में बताया, कोई नई चीज़ मत लीजिएगा। वाहन वगैरह भी नहीं लिया जाता है क्योंकि दोस्तों वाहन का संबंध हमारे जीवन से भी जुड़ा होता है। यदि वाहन की कोई दुर्घटना होती है तो हमारे जीवन पर भी उसका असर आता है। तो ये सब जो बड़ी चीज़ें थी मैंने बता दिया, वो मत लीजिएगा। बाकी दैनिक जीवन की जो होली की सामग्री है, बच्चों के कपड़े हैं, पर्दे, बेडशीट जो भी लेना है आप लोग ये सारी सामग्रियां ले सकती हैं। इस पे Holashtak का कोई भी प्रभाव नहीं होता है। हाँ, अगर आप शादी की नई खरीदारी करने जा रही हैं तो आप इन चीज़ों को मत लीजिएगा। जैसे नई खरीदारी करने जा रही हैं, जैसे लड़की के लिए बेड वगैरह लेना है तो इन आठ दिनों को रोक दीजिएगा। लड़की के लिए यदि चुनरी, पियरी, विदाई वाली साड़ी, ये सब चीज़ें लेना है तो ये सब बड़ा विशेष होता है। इन आठ दिनों में ये मत लीजिएगा। बाकी जो सामान्य आप तैयारी कर रहे हैं, लेने देने के कपड़े हैं और सारी चीज़ें हैं, वो सब आप लोग कर सकते हैं। तो मैंने पूरी उम्मीद से बता रही हूँ कि आप लोग को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अब चलिए जान लेते हैं दोस्तों कि अब Kharmas में हम क्या करें क्या नहीं। तो जो मैंने Holashtak में बताया था ठीक वही नियम Kharmas में है। तेरह अप्रैल तक, चौदह मार्च से शुरू होकर तेरह अप्रैल तक हमें जो है वो विवाह, शादी, मुंडन, जनेऊ इस तरह के कार्य कदापि नहीं करना चाहिए। रही बात, अब बहुत सारे क्वेश्चन थे कि पिछली बार का ही मुझे याद है कि दीदी जो है हम बच्चे का एडमिशन करा सकते हैं। तो देखिए Holashtak को छोड़ करके बाकी आप एडमिशन अगर कराना चाहें तो अभी जो है दो दिनों का टाइम बचा हुआ है चौदह में, तो आप इस टाइम भी एडमिशन करा सकते हैं। बाकी Kharmas में आप चाहें तो एडमिशन कराएं, बहुत अच्छा समय नहीं है, ठीक है। तो आप अप्रैल में भी करा सकते हैं। अब वैसे तो जिनको कराना है वो करा चुके होंगे, नहीं करा पाए तो आप अप्रैल में करा सकते हैं। लेकिन मैं विशेषकर Kharmas को भी उतना जोर नहीं दे रही हूँ जितने Holashtak को। Holashtak के दिनों में आप भूल कर भी बच्चों का नया नाम मत लिखवाइएगा, उनका एडमिशन वगैरह मत कराइएगा। कोई भी नई चीज़ आपको करना हो, जैसे बच्चों का आ, मतलब।
जब मैं कुंडली कल देख रही थी तो दो बच्चों का एक ही था कि दीदी नया सब्सक्रिप्शन हमें लेना है, जैसे आईएएस वगैरह की तैयारी कर कर ऑनलाइन नया सब्सक्रिप्शन लेना है तो मुहूर्त बताइए। तो देखिए मुहूर्त तो छोड़िए, इन आठ दिनों के बीच आप जो है ये काम मत करिएगा, यानी कि आप जो Holashtak के बीच कोई नया काम, जैसे बच्चा नया तैयारी करने जा रहा है, नया सब्सक्रिप्शन लेगा, तो ये नई चीज़ हो गई, तो आप इन आठ दिनों में मत करिएगा, नहीं तो भविष्य में इसकी दिक्कत आपको आ सकती है। तो इन चीज़ों को समझिए। और हाँ, दूसरी चीज़ बता दूं कि इन चीज़ों से डरना नहीं है, बल्कि हम आगाह आपको कर रहे हैं कि इन चीज़ों को समझिए, जानिए कि ज्योतिष में इन चीज़ों का हमें नुकसान होता है, तो आप इसको भली भली भांति समझें। मैं यही चाहती हूँ दोस्तों कि आप इनको भली भांति समझें। अरे क्वेश्चन एक और आता, आ, आता है कि दीदी हम नया व्रत शुरू कर सकते हैं या नहीं। तो देखिए वैसे तो मलमास, Kharmas इनमें नए व्रत का आरंभ मना किया गया था, किया सॉरी किया गया है। ज्योतिष शास्त्र में ऐसी मान्यता है कि जब गुरु शुभ देते, शुभता देते हैं जीवन में और वही उनका ही प्रभाव कम है, तो हम कोई नया व्रत भी नहीं शुरू कर सकते। अब देखिए हमारे देखने में तो ये व्रत बहुत छोटा सा लगता है कि व्रत ही तो करना है, लेकिन शास्त्र की ऐसी मान्यता है कि व्रत नहीं, हम महायज्ञ कर रहे हैं, अनुष्ठान कर रहे हैं उस देवता उस ग्रह के लिए। तो हो सके तो आप जो है इन एक महीनों में कोई नया व्रत प्रारंभ नहीं करिए करिएगा। जो व्रत आपका कंटिन्यू चलता आ रहा है उस व्रत को आप शुरू कर, आ, मतलब उस व्रत को आप कर सकते हैं। तो इस तरीके का ध्यान रखना है हमें। अब जो व्रत पूरे हो गए उनका उद्यापन कैसे करें, जैसे कि वैभव लक्ष्मी व्रत हो गया, और जैसे कि पशुपति व्रत हो गया या अन्य कोई व्रत। तो देखिए पशुपति व्रत में तो पांच व्रतों का नियम होता है, उसमें तो जो उद्यापन होगा हमें टाइम के अंदर करना होगा, लेकिन वैभव लक्ष्मी व्रत में हम टाल सकते हैं। तो इन एक महीनों के लिए आप चाहें तो टाल दें और टाल करके और इस चीज़ का ध्यान हमें ज़रूर रखना है। अब और कोई जैसे गुरुवार का व्रत है, इसमें अगर आप करना चाहें उद्यापन तो मेरे कहने के अनुसार तो देखिए टाल दीजिए, यही बेहतर है, क्योंकि इन एक महीनों में ना कहा गया है कि कोई भी शुभ मांगलिक काम नहीं होता है। अब शास्त्र मानता है कि उद्यापन भी कोई छोटी चीज़ नहीं होती है, ये भी बहुत बड़ा शुभ और मांगलिक कार्य होता है। तो आप चाहें तो इन व्रतों को, जैसे गुरुवार व्रत है तो और जो चार व्रत पड़ेंगे उनको आप कर लीजिए और आप इसके बाद अप्रैल में चौदह तेरह अप्रैल के बाद उद्यापन करिएगा, या फिर आपकी इच्छा हो तो आप छोड़ भी सकती है। इस तरह से जिन व्रतों में नहीं छोड़ा जाता है उनको आप लोग कर लीजिएगा, जैसे गुरुवार में भी छोड़ा नहीं जाता है तो आप इस व्रत को आगे बढ़ाकर कर सकती हैं। तीन, कोई भी व्रत संख्या से अधिक कर देते हैं तो उसका दोष नहीं लगता है, संख्या से जब कम होता है तो उसका दोष होता है। जैसे वैभव लक्ष्मी में है तो उसमें तो आप छोड़ भी सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। सोमवार है, सोलह सोमवार है, जिन व्रतों में आप छोड़ नहीं सकते उनको पूरा कर दीजिए। तो इस तरीके से करके हमें जो है Kharmas और Holashtak के सभी नियम ज़रूर पालन करना है। साथ साथ दोस्तों अब बहुत सारे क्वेश्चन ये भी आएंगे कि दीदी हम होली के लिए नई चूड़ियाँ, नए कपड़े खरीद सकते हैं। देखिए ये होली के लिए जो तैयारियां हैं, चूड़ियाँ हम पहली बार नहीं खरीद रहे हैं, चूड़ियाँ हम अक्सर खरीदते हैं, कपड़े हम अक्सर खरीदते हैं, जो भी खरीदना है आप लोग करिएगा, खरीद लीजिएगा।
नया वैसे सिंदूर वगैरह खरीदने से आप लोग बचिएगा, सिंदूर बहुत ज़्यादा मतलब महत्वपूर्ण होता है, ये ध्यान रखिएगा। हो सके तो Kharmas में आप लोग जो ज्वेलरी वगैरह बनवाना है बनवा सकते हैं, लेकिन Holashtak के आठ दिनों में आपको कोई नया सोने या चांदी का गहना बनवाना है तो आठ दिनों में जो मैंने बताया कि सत्रह मार्च से लेकर के और Holashtak पंद्रह तक रहे, पच्चीस तक रहेगा, तो इस बीच जो है आप कोई नए गहने वगैरह न बनाए। मतलब नया काम मतलब नया काम, इस चीज़ को मैंने एक एक करके आपको बताया। और अब जान लेते हैं दोस्तों कि इस महीने में हम और क्या कर सकते हैं, ये तो हमने जाना। तो पहली चीज़ जानिए कि सूर्य का इस समय प्रभाव बहुत कम हो जाता है, जैसा मैं बताई कि क्यों कम हो जाता है, आप आगे की वीडियो में जान चुके हैं। सूर्य को प्रबल करने के लिए सूर्योदय से पहले उठना चाहिए। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से भी देखेंगे आप तो ये माना जाता है कि इस समय सूर्योदय के बाद उठने से व्यक्ति की शारीरिक स्थिति खराब हो जाती है। और वहीं पे अगर अध्यात्म को देखें तो वो कहता है कि सूर्य कमज़ोर हैं, आप समय से पहले जगिए और जग करके उनको जल दीजिए ताकि जो भी आपकी कुंडली में कमज़ोर है सूर्य वो थोड़ा प्रबल हो सके, मजबूत हो सके। साथ साथ इन दिनों में किसी भी पवित्र मंदिरों के दर्शन करना बहुत शुभ माना जाता है। आप किसी भी धार्मिक ग्रंथ का पाठ पूरे एक महीने में ख़त्म कर सकते हैं, जैसे रामायण हो गया, भागवत हो गया, कुछ भी पाठ ऐसा जो कि आप एक महीने में ख़त्म करना चाहें, आपकी इच्छा है, तो ये सब बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। Kharmas में या मलमास में भोलेनाथ की पूजा करना बहुत शुभ होती है। इस समय तिल और चावल से महादेव की पूजा करने से भी जीवन से संकट और कष्टों का नाश होता है। तो दोस्तों ये Kharmas और Holashtak से जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारी आपको कैसी लगी बताइएगा ज़रूर, और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखना मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अन्य वीडियो में। धन्यवाद। हर हर महादेव।